ओम नमस्जिवाये पॉस्ट मास क्रिश्ण पक्ष बुद्धवार चतूर्खी तिथी सुबह 10 बचकर 50 मिनट तक लगी रहेगी तत्पस्चाथ पंचमी तिथी प्रारंभ हो जाएगी चंद्रमा आशलेशा नक्षतर में दोपार 1 बचकर 40 मिनट तक चलते रहेंगे तत्पस्चाथ मघा नक्षतर में प्रवेश कर जाएगे आशलेशा नक्षतर के नक्षतर स्वामी बुद्ध देव हैं आज के जन में जातक सुंदर अत्यधिक बुद्धिमान भ्रहम और शील मानसिक्ता वाले अपने ही कारे की तरफ केंदेत होने वाले हसमुख बातचीत करने में दूसरों की अनुक्रिती करने वाले साहित संगीत के प्रेमी उन्नतिसील और उच्चविलासी होते हैं यदि सहयोगी लगन रहा चंद्रमा और बुद्ध की इस्तिती अनकूल रही तो पूर्ण सफ़ा लोंगे चंद्रमा आज करकरासी में दिन में एक बचकर चालीस मिनट तक चलते रहेंगे ततपस्चात सिंगरासी में प्रवेश कर जाएंगे आज के पूरे दिन के कारेकाल में दोपहर तक करकरासी का प्रभाव ततपस्चात सिंगरासी का प्रभाव कायम रहेगा आज भी दोपार तक चंदर्मा की युत्ती राहू के साथ बनी रहेगी दियस्पति की नवम दृष्टी और केतु की सब्तम दृष्टी भी कायम रहेगी मगर नक्षत्र दोपार तक बुद्ध का तब पस्चात केतु का नक्षत्र कायम हो जाएगा जिससे अपने बुद्धी कोशल का इस्तेमाल दचनात्मक कारियों में होता रहेगा साथन सत्ता का सहयोग और सकारात्मक परणा मिलती रहेगी रुके हुए सरकारी कामकाश पूरे हंग, निवेश और प्रापर्टी संबंधी मामलों में सहयोग मिलेगा पारिवारिक प्रिष्ट भूमी मजबूत होगी और सामाजिक प्रतिष्ठा बनी रहेगी हलाकि संतान पक्स से विचारों में विरोधाबास की संबावना बनी रहेंगी और सामाजिक क्रिया कलापों में ब्य приложet रहेंगे आज के दिन की दिया गया रेंड जल्दी वापस नहीं मिल पाता है और तमाम तरीके की अर्चने धन वापसी को लेकर हो सकती है आज का राहुकाल दोपार 12 बजे से डेड़ बजे तक बना रहेगा इस दोरान किसी भी नए काम की शुरुवात नहीं करनी चाहिए अथवा कोई नया प्रतिबंध नहीं शामिल करना चाहिए मेश राशी के जातकों के द्यावसाईक अस्तर और कारेच छमता में विद्धियोगी रचनात्मक प्रयासों की गति विद्धिया बढ़ेंगी और रुके हुए काम संपन होंगे बौधिक छमता का विकास कारेच छेतर में सही योगी रहेगा मगर स्वास सम्मधी चटिलता है मानसिक भ्रम के इस्ति, मादे स्वास्त की चिंता और मन में नकारात्मत विचारों का उतार चड़ाव भी संभावित है वाद विवाद वाली स्थितियों को पैदा होने से रोकना चाहिए हाला कि घरेलू काम संपन होंगे आग्ठिक लाव सामानी रहेगा साजेदारी लावदायक रहेगी पारिवारिक डायत की पूर्ती होगी विध्यात्यों के लिए आज का समय अनकूल होगा और वयवाहिक मामले फलिभूत होंगे ब्रिश राज़िक जात्मों के प्रयासों में व्रिध्धी होगी और उर्जय आस्तर बढ़ा रहेगा कारेच छेत्र में सुभार होगा और व्यावसाइक गत्विधियों में उत्थान की प्रवरिक्ति बनी रहेगी नीजी निवेस और प्रापर्टी संबंधी मामलों के लिए आज का दिन अनकूल रहेगा सासन सब्ताव अधिकारियों का सहयोग जारी है कुछ कामों में विभागी कर्मचारियों के सहयोग में कमी संब्भावित है मगर आठिक पक्ष मजबूत रहेगा विरोधियों से भी धनलाव संब्भाव है संतान संबंधी सुखत समाचार मिल सकता है विध्याती सफलता के लिए प्रयास जारी रखे और वयवाहिक मामनों के लिए आज का दिन अनकूल रहेगा मित्वन राशे वाले जात्कों के कार उर्जा में थोड़ी कमी और मानसिक दबाव संब्भावित है हर काम के प्रती अनावसक ब्यगरता जल्दबाजी की प्रवृत्ती के साथी साथ मानसिक भ्रहम की इस्तिती भी बनी रहेगी नई कार्य वजनाओं के प्रस्ताओं भी सामने आते रहेंगे सकारात्मक पहल जारी रखें आर्थिक लाव मिलता जाएगा साजेदारी के कामों में व्यगरता और जल्दबाजी उचित नहीं होगी अध्यन अध्यापन में उचित सहयोग और प्रेणा मिलती रहेगी सामाजिक मानपतिष्ठा में ब्रिधी होगी मगर पारिवारिक संबंधों पर ध्यान देना चाहिए दोपहर बाद का समय रहात वर सुकून वाला महसूस होगा मगर स्वाथ संबंधी आवसर साउधानी बनाए रखें और वाहन साउधानी से चलवाएं करकराशी बाले जात्मों को धैर्य और संयम से काम लेना चाहिए अत्यधिक व्यस्कता और जिम्मेदारी के साथ साथ कारे च्षेस्थकी उपलब्धी और नेत्रित करने की छंता विकसित होगी मगर मन में नकारात्मक विचारों का उतार चल्हाव और पारिबारी तालमेल में कमी भी सम्भावित है हलाकि सहकर्मियों के साथ कालमेल भी ठाकर काम करें और वाद भी वाद से दूर रहें सासर सतावा धिकारियों का सहीयोग मिलता रहेगा बच्चों के प्रती चिंता लगी रहेगी विद्यात की सिक्षा प्रतियोगता में प्रयास जारी रखें अपने सामान के प्रती सचेत रहें, स्वास संबन्धी जटिल्ताओं को भ्यान रखें और वहां सावधानी से चलाएं सिंग रासी वाले जात्कों के लिए दो पहर के बाद का समय अच्छा रहेगा, मानसिक रूप से अपने आपको उर्जावान महसूस करेंगे अब पहले से चले आ रहें नकारात्मक बिचारों और मानसिक दबाओं से रहत मिलेगी और कारी वजनाओं की साथर पहल जारी रहेगी रुके हुए काम संबन होंगे, अधिकारियों का सही योग बना रहेगा, आर्थिक लाग सामान रहेगा, मगर कुछ मामलों में अनावस्रक वाद वीबाद, मुकदमे बाजी, इत्यादी से सावधानी अपेक्षित है हाला कि वैबाहिक मामलों के लिए आज का दीन अनुकूल रहेगा, सिक्षा प्रतियोगिता में सफलता संभावित है, प्रयास जारी रखें और वाहन चलाने में सावधानी बनाए रखें कन्या राशी के जात्कों के लिए आज का समय कारी वजनाओं में आथिक लाव और उसको दिख्षित करने में बतित होगा, रचनात्मक पहल जारी रहेगी, कारी वजनाओं के नए आउसर सामने आएंगे, अनावस्रे खर्च और संबंधित मामलों में यात्रा संभावित है साध्य दारी के प्रस्तावों में मित्र वस्रह योग्यों की भून का महत्पून होगी, आथिक लाव बना रहेगा, पारिवारिक और संतान संबंधित की पूर्ती होगी, वैवाहिक मामले अनकूल रहेंगे, विद्यात्यों के लिए आज का दिन सामान रहेगा, अध्यान अध्यापन में मेहनत करनी पड़ेगी, प्रयास जारी रखे और वहाहन सावधानी से चलाने, तुलारासी के जात्कों के लिए नियत्रित करने की छमता बढ़ेगी, प्रतिने धित्व करने का मौका मिलेगा और कारेच छेत्र का विकास होगा, आथिक लाव में प्रिद्ध सामने आएंगे और साजेदारी के कामों में लाव मिलेगा, महत्पूर्ण कामों में दुविधापूर्ण स्कृति बन सकती है, निरने लेने में सावधानी रखें, अध्यान अभ्यापन के लिए आज का दिन अनिकूल रहेगा, स्वास संबंधी सावधानी अपेक्षित है अपने सामान के प्रति साचेत रहें और वहा हम सावधानी से चलाएं ब्रिश्चिक राश्चिवाले जात्कों के लिए स्वास संबंधी सावधानी अपेक्षित है, कारेच शेतर में इस्थेता और सरकारी सहीयोग का संकेत मिलता है मगर कारेच शेत से संबंधीत मानसिक्ता विकास के त्रति केंदित रहेगी और कुछ काम संपन्ध होंगे साजेदारी के मामले आज के लिए अनकूल रहेंगे, साथ ही भैरी और संयम के साथ वानी पर नियंत्रन आवस्चित है धनुराशी वाले जात्मों को स्वास संबंधी सावधानिया रखनी चाहिए चंद्रमा दोपहर तक आठने चल रहे हैं अनावस्चक यात्रव मानसिक्त अनाव और धमापना की स्थिति वाला समय संभावित है मगर दोपहर बात कारेशे की संतुष्टी बनने लगी एगी और आवस्चक सही योग मिलने लगेगा नई कार्योजिनाओं के प्रस्काव सामिल आएंगे जिसमें सासन सब्ताव रधिकारियों का सही योग सामिल होगा आथिक लाप सामाने रहेगा संभनित मामलों में यात्रा का योग भी बना हुआ है धार्मिक भावना बलवती होगी और देवदर्शन के योग बनते हैं विद्याथियों के लिए आज का समय अच्छा है सफलता संभावित है प्रयास जारी रखें और वाहन सालधानी से चलाएं मकर राषिवाले जात्मों की कारी उर्जा बढ़ी रहेगी और उपलभ्धियों का दवर जारी रहेगा प्रतिष्ठा में ब्रिभ्धियोंगी विभागी कर्मचारियों से सहयोग मिलेगा अपनी कार योजनाव में प्रतिनिभित्व करने का मोका मिलेगा अधिकारियों का दिशाने वेस जारी रहेगा साथी पारिवारिक सामध्यस में कमी संभावित है छोटी यात्रा या प्रवास का योग बना हुआ है आर्थिक लाव सामान रहेगा विद्यातियों के लिए आज का दिन सामान यहोगा अध्यान अध्यापन में मेहनत करनी पड़ेगी स्वास संबंधी जटिलताओं पर आवस्थक सावधानी बनाए रखें और वहां सावधानी से चलाएं कुम्बरासी वाले जात्यों के लिए दोपहर तक का समय सावधानी परा होगा मामसिक और स्वास संबंधी जटिलताओं में उतार चड़ाओ संबावित है चंद्रमा छठने चल रहे हैं मगर दोपहर बात कारेच्षेत की निरंतरता बनाए रखने के लिए अतिरिक्त प्रयास आवस्थक होगा हलाकि प्रत्योगी भावना विक्सित होगी और सासन सथावधिकारियों का सहयोग मिलता रहेगा कुछ कामों में रुकावट हो सकती है और साजेदारी के कामों में सावधानी अपेđचित है आर्थिक पक्षामान रहेगा, वयवाहिक प्रस्तावों के लिए आज का दिन अनकूल रहेगा विद्व्याथियों को मेहनत करनी पड़ेगी, मगर सफलता संभावित है प्रियास जारी रखें, आर्थिक निर्णे लेने में सावधानी अपेचित हैं और स्वास संभन्द ही आवसक सावधानी बनाए रखें मीन राशी वाले जातकों को आज भी सावधान रहना चाहिए राहु चंद्रमा की यूती पंचम भाव में दोपहर तक रहेगी विरोधी पक्ष सक्रिय रहेंगे, किसी मामले में साजीस के सिकार हो सकते हैं आवसक सावधानी बनाए रखें मगर दोपहर बात कार योजनाओं की निरंतरता बनी रहेगी नए प्रस्तावों के लिए आज का समय उचित होगा आर्थिक मामलों में सहीयोग संभव है मगर आर्थिक निरंए सोच समझ कर लेना चाहिए संतान संबंधी चिंता बनी रहेगी दिद्यार्थियों के लिए आज का दिन दोविधा पुन रह सकता है सफलता संभावित है और स्वास संबंधी आवसक सावधानी बनाए रखें आज के लिए बस इतना ही कल फिर मिलेंगे ओम नमाशुराएं